हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। तो आज हम यूनिट फर्स्ट का चैप्टर टू पढ़ेंगे। तो चैप्टर टू है picture reading. तो इस चैप्टर में आपके लिए picture reading दी गई है, यानी कि आपको इस पिक्चर को रीड करना है। इट मीन्स इसमें क्या क्या चीज़ें हो रही हैं उसके बारे में आपको बताना है। सबसे पहले ध्यान से देखेंगे और उसके बाद इसमें से आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उनके आपको answer देने हैं। तो शुरू करते हैं। तो आपको इस पिक्चर को बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करना है, बच्चे क्या कर रहे हैं, कौन-कौन से गेम खेल रहे हैं, इस पिक्चर में क्या-क्या चीज़ें हैं, तो इन सब चीज़ों को बहुत डीपली ऑब्जर्व करेंगे। तो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो है ये पिक्चर दी गई है, इसके दो पार्ट हैं, यानी कि आधी आधी पिक्चर दी गई है। तो इसे जो है हम ध्यान से देखेंगे। तो सबसे पहले हम पहली पिक्चर में देखेंगे कि यहाँ पर जो है ये बच्चे एक गेम खेल रहे हैं। कौन सा गेम है? ये है हॉप स्कॉच। तो ये तीनों जो है, ये बच्चा, ये और ये लड़की जो है मिलकर इस गेम को खेल रहे हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट देखेंगे, ये दोनों बातें कर रहे हैं। यहाँ पर ये लड़का जो है काउंटिंग कर रहा है, यानी कि इसने अपनी आंखों को बंद किए हुए है और ये जो लड़की है वो छिप रही है। यहाँ पर ये लड़का छिप रहा है। इट मीन्स ये हाइड एंड सीक का गेम खेल रहे हैं। अब यहाँ पर देखेंगे एक हैंडपंप है जिसे चला रहा है, लड़की पानी पी रही है। यहाँ पर ये लड़की छिप रही है, यानी कि इस पौधे के पीछे छिप रही है। ये भी लड़का छिप रहा है। ये दोनों बच्चे यहाँ पर एक गेम खेल रहे हैं, यानी कि कुछ मार्बल्स के साथ में गेम खेल रहे हैं। अब यहाँ पर देखेंगे ये बच्चा भी यहाँ पर इस पौधे के पीछे छिप रहा है। तो ये बच्चे बहुत सारे गेम खेल रहे हैं। अब यहाँ पर पहली पिक्चर में आप और क्या-क्या चीज़ें देख रहे हैं। यहाँ पर कुछ, यहाँ पर फर्नीचर है, बैठने की चीज़ें हैं, ये टूटी हुई यहाँ पड़ी हैं। यहाँ पर एक घर भी इस पिक्चर में दिखाई दे रहा है। इस पिक्चर में ये जो है इसके बाहर, यानी कि दीवार के बाहर भी कुछ घर बने हुए हैं और एक बड़ा सा पेड़ है। तो ये जो यहाँ पर पिक्चर है किसकी है? एक प्लेग्राउंड की है, जिसमें बहुत सारे बच्चे बहुत सारे गेम खेल रहे हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, व्हाट डू यू सी? आप क्या चीज़ें देखते हैं, यानी कि इस पिक्चर में आपको क्या-क्या चीज़ें दिखाई दे रही हैं। तो इस पिक्चर में हमें बहुत सारे बच्चे दिखाई दे रहे हैं, यानी कि यहाँ पर हम एक पिक्चर देखते हैं जिसमें बहुत सारे बच्चे बहुत सारे गेम खेल रहे हैं। तो आप जो है इसे इस तरीके से लिखेंगे, children are playing in the playground. Playground में बच्चे खेल रहे हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, how many children are there in the picture? Picture में कितने बच्चे हैं? तो अब आपको इसके लिए काउंटिंग करनी पड़ेगी, यानी कि बच्चों को गिनना पड़ेगा कि इसमें कितने बच्चे खेल रहे हैं। तो यहीं से हम शुरू करते हैं, वन, उसके बाद two, three, four, five, six, seven, eight. कितने बच्चे हैं? एट। उसके बाद नाइन, Ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen and seventeen. तो how many childrens are there in the picture? Seventeen. तो यहाँ लिखेंगे seventeen, S E V E N T E E N, seventeen. Next is what are the children doing? बच्चे क्या कर रहे हैं? तो बच्चे खेल रहे हैं। तो यहाँ पर लिख देंगे प्लेइंग, प्लेइंग डिफरेंट गेम्स। वो अलग-अलग तरीके के खेल खेल रहे हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट है how are children having fun. बच्चे कैसे फन कर रहे हैं, यानी कि कैसे मौज मस्ती कर रहे हैं। तो कैसे कर रहे हैं? खेल खेल कर। तो यहाँ लिख देंगे बाय प्लेइंग गेम्स। अब यहाँ पर नेक्स्ट है what games do you play. आप कौन-कौन से गेम खेलते हैं, यानी कि आपको कौन सा गेम पसंद है, आप कौन से खेलते हैं। तो जैसे कि इसमें गेम है hopscotch, H O P hop, S C O T C H. और कौन सा गेम है? Hide and seek, H I D E S E E K, hide and seek. और यहाँ पर कौन कौन से खेल खेल रहे हैं? Marbles, M A R B L E S. तो आप जो भी गेम खेलते हैं इसी तरीके से उन गेम्स का नाम लिखेंगे। अब यहाँ पर है let us read. तो यहाँ पर एक स्टोरी दी गई है, तो उसे हम बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। out out. तो ये जो स्टोरी है इन दो बच्चों की है, एक बॉय है और एक गर्ल है। इट वॉज अ हॉलीडे, ये एक छुट्टी का दिन था, यानी कि छुट्टी के दिन की बात हो रही है। Jeet and Babli were playing. ये लड़का कौन है? ये है जीत और ये है बबली। जीत और बबली खेल रहे थे। They played many games, उन्होंने बहुत सारे गेम खेले। Both of them skipped the rope, उन दोनों ने, अब उन्होंने बहुत सारे गेम खेले हैं तो सबसे पहले क्या किया उन दोनों ने? सबसे पहले रोप यानी कि रस्सी कूदी, रस्सी कूदने वाला गेम खेला। They played hide and seek, उसके बाद में उन्होंने हाइड एंड सीक का गेम खेला, यानी कि Babli and Jeet decided to play bat and ball. उसके बाद में क्या होता है, बबली और जीत ने निर्णय लिया कि अब हम बैट बॉल खेलेंगे। Jeet got ready to throw the ball. Babli अब बैटिंग करती है और जीत जो है उसे बॉल फेंकता है। तो जीत उसे बॉल फेंकने के लिए तैयार हो जाता है।
अब क्या होता है? Jeet threw the ball, Babli hit the ball. Jeet ने बॉल फेंकी, बबली ने बॉल को हिट किया। अब क्या होता है? The ball went into Mohit garden. Ball Mohit के गार्डन में चली गई। But his house was locked. अब होता क्या है, उसका घर बंद था। They could not find the ball. अब उन्हें बॉल नहीं मिली, इट मीन्स वो बॉल को नहीं ढूंढ सके। सो द गेम स्टॉप्ड. और अब क्या होता है, उनका गेम बंद हो जाता है। और इस तरीके से उनका बैट बॉल का गेम रुक जाता है और उन्होंने बाकी के गेम पहले ही खेल लिए थे। अब यहाँ पर हम साइट वर्ड्स देखेंगे। साइट वर्ड्स कहते हैं जिन्हें आप देखते ही पहचान लो, यानी कि आपको समझ आ जाए कि हाँ ये वाला वर्ड इस स्टोरी में यूज हुआ है। तो ऐसे साइट वर्ड्स यहाँ पर कौन-कौन से हैं तो आप पहचान कर बताएंगे। तो पहला है यहाँ पर this, a, how, also, they, after, and, of. अब यहाँ पर न्यू वर्ड्स हैं स्किप्ड यानी कि रस्सी कूदना, थ्रू फेंकी, कोर्टयार्ड, कोर्टयार्ड कह-, कोर्टयार्ड कहते हैं आंगन को, यानी कि घर में जो खुली जगह होती है उसे हम कोर्टयार्ड कहते हैं। नेक्स्ट है गैदर्ड। गैदर्ड मीन्स होता है इकट्ठा होना, इकट्ठे हुए। ब्रॉट, ब्रॉट यहाँ पर ब्रिंग की पास्ट फॉर्म है, इट मीन्स ब्रॉट का यहाँ पर मीनिंग है लाया। पिक्ड उठाया, तो पिक की यहाँ पर पास्ट फॉर्म है पिक्ड। तो ये न्यू वर्ड्स इस स्टोरी में, जीत और बबली की स्टोरी में यूज हुए हैं, तो आप इन्हें ढूंढेंगे। अब आगे क्या होता है, Babli knew how to make a ball. अब बबली को पता था कि बॉल कैसे बनाते हैं। They got a few rags, papers and wool. अब उन्हें कुछ वहाँ पर फ्यू यानी कि कुछ रेज फटे हुए कपड़े, पेपर यानी कि कागज और वूल ऊन मिल गई। उनके पास कुछ फटे कपड़े थे, पेपर था और कुछ ऊन थी। Babli also brought a piece of string. तो बबली क्या लाई? बबली कुछ स्ट्रिंग यानी कि धागा, यानी कि कुछ धागे के टुकड़े भी लेकर आई। सी रोल्स रेज। अब उसने क्या किया, उन रेज फटे चीथड़े कपड़ों को यानी कि फटे कपड़ों को रोल किया और किसको, पेपर को एंड वूल को, to make a ball. Ball बनाने के लिए उसने रेज, पेपर और वूल को एक साथ रोल किया। Then she tied the ball with a string. अब उसके बाद क्या होता है, आप देख सकते हैं पिक्चर में, उन तीनों को एक साथ रोल करने के बाद वो स्ट्रिंग से बॉल को बांध देती है। They like the new ball. उन्हें वो नई बॉल बहुत पसंद आती है, यानी कि बहुत अच्छी लगती है। द गेम स्टार्टेड अगेन. और फिर दोबारा से उनका गेम स्टार्ट हो गया और उन्होंने खेलना शुरू कर दिया।
This time Babli picked the ball. इस बार होता क्या है, इस बार बबली ने बॉल को उठाया। जीत पिक्ड द बैट, यानी कि अब की बारी जीत की थी बैटिंग करने की और बबली की bowling. Babli threw the ball, Babli ने बॉल को फेंका। Jeet Jeet hit the ball hard, और जीत ने बहुत तेजी के साथ बॉल को हिट किया। द बॉल ओपनड अप, और होता क्या है, कपड़े की बॉल होती है वो खुल गई। And scattered in the air, और हवा में ही बिखर गई। बबली जम्प्ड, बबली कूदी and caught a piece of rag, और उसने क्या किया, एक फटे हुए कपड़े का टुकड़ा पकड़ा जो कि बॉल का गिरा था। शी जम्प्ड एंड शाउटेड, और वो कूदी और चिल्लाई। क्या चिल्लाई? out out कि तुम आउट हो चुके हो, क्योंकि बॉल खुल चुकी थी और उसका एक कपड़ा उसके हाथ में आ चुका था, इसलिए वो चिल्लाई कि जीत तुम आउट हो गए। आई होप आपने इस स्टोरी को एंजॉय किया होगा और ध्यान से पढ़ा होगा। तो अब यहाँ पर इस स्टोरी के कुछ क्वेश्चंस हैं, तो अब हम क्वेश्चंस देखेंगे। Answer the following questions. What games do you like to play with your friends? अपने दोस्तों के साथ आप कौन-कौन से गेम्स खेलना पसंद करते हैं? जैसे कि बहुत सारे गेम होते हैं, बैट बॉल जो कि जीत और बबली खेल रहे थे, उसके बाद फुटबॉल होती है, बास्केटबॉल होती है, बैडमिंटन होती है, तो बहुत सारे गेम हैं। तो आपको जो भी गेम पसंद है अपने दोस्तों के साथ खेलने, उनके यहाँ पर नाम लिखेंगे, जैसे कि bat ball, football, basketball, volleyball, तो जो भी है आप यहाँ पर लिखेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, have you played bat and ball? क्या आपने कभी बैट बॉल खेला है? यस। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, Babli made a ball using a few rags, papers, wool and string. Babli ने स्ट्रिंग का यूज़ करके, वूल का, पेपर का, रेज का, इन चीज़ों का यूज़ करके एक बॉल बनाई थी। Have you tried to play a game using the things around you? क्या कभी आपने अपने आसपास जो चीज़ें हैं उनका यूज़ करके खेलने का प्रयास किया है? व्हाट डिड यू प्ले? तो आपने क्या खेला है? नेम द थिंग्स, उन चीज़ों का नाम भी लिखिए। दैट यू यूज टू प्ले, जो आपने खेलने में यूज़ की। Talk about it in the class, और इसके बारे में आप अपनी क्लास में डिस्कस करेंगे, बातचीत करेंगे। तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे कि I play seven tiles game using seven stones. सात पत्थरों का यूज़ करके मैंने सेवन टाइल्स गेम खेला है। तो हम जो है वो सेवन स्टोन्स कहाँ से लेते हैं? तो हमारे आसपास से ही हम उन्हें इकट्ठा करते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ खेलते हैं।
अब यहाँ पर नेक्स्ट है read pages ten to eleven of the story again. दस और ग्यारह पेज नंबर जो है स्टोरी का आप उसे दोबारा पढ़ेंगे and number the following sentences in their correct order. और यहाँ पर सेंटेंसेस को करेक्ट नंबर में यानी कि ऑर्डर में यहाँ पर लिखना है। तो सबसे पहले क्या होता है, हमने अभी स्टोरी पढ़ी थी, Jeet got ready to throw the ball. सबसे पहले क्या होता है, पहली बारी किसकी होती है बैटिंग की, बबली की। तो उसमें जीत जो है बॉल को थ्रो करता है यानी कि फेंकता है। तो यहाँ पर लिखेंगे नंबर वन। उसके बाद क्या होता है, Jeet threw the ball, Jeet ने बॉल को फेंका, तो यहाँ लिखेंगे नंबर टू। उसके बाद में बबली हिट द बॉल, जब जीत ने बॉल को फेंका तो बबली ने बॉल को हिट किया, तो यहाँ पर इसका करेक्ट ऑर्डर है नंबर थ्री। अब उसके बाद क्या होता है, the ball went into Mohit garden. Ball कहाँ चली जाती है, मोहित के गार्डन में, तो यहाँ लिखेंगे number four. They lost the ball, और वहाँ पर उन्हें बॉल नहीं मिलती है, इट मीन्स उनकी बॉल खो जाती है, तो यहाँ लिखेंगे नंबर फाइव। तो इस तरीके से आप इन्हें करेक्ट ऑर्डर में लिखेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है read the words below each picture. यहाँ पर प्रत्येक पिक्चर के नीचे वर्ड्स दिए गए हैं, उन्हें आप रीड करेंगे। तो फर्स्ट में यहाँ देखेंगे एन एग, एक अंडा है यहाँ पर, an engine, an elephant, a pen, a pencil, a bell यानी कि एक घंटी है, a kettle, a hen and a well. तो यहाँ पर देखेंगे हम ए एन एन और यहाँ पर नेक्स्ट है एग। एग यानी कि अंडा। तो एग जो वर्ड है इसमें ई साउंड कैसी है, ई एक वोवल साउंड है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि वोवल कौन से होते हैं। वोवल होते हैं five, A E I O U. तो जो भी वर्ड्स वोवल साउंड से शुरू होते हैं उनसे पहले हम एन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर इंजन वर्ड में ई क्या है, वोवल है, तो इसीलिए यहाँ पर एन का यूज़ हुआ है। एलिफेंट में ई क्या है, ये भी एक वोवल है, यानी कि यहाँ पर तीनों जो वर्ड्स हैं ये वोवल साउंड से स्टार्ट हुए हैं, इसीलिए यहाँ पर एन का यूज़ किया गया है। अब यहाँ पर आपको पहचानना है कि इन वर्ड्स में वोवल साउंड कौन सी है। तो नेक्स्ट है देखो ए पेन, तो पेन में ई क्या है, ई ये वोवल साउंड है। पेंसिल में पी के बाद में ई है यानी कि वोवल साउंड है। ए बेल, तो यहाँ पर ई क्या है, वोवल साउंड है। कहाँ यूज हुई है, बीच में। यदि ये शुरू में होती तो ए की जगह किसका यूज करते, एन का यूज। अब नेक्स्ट है कैटल, तो कैटल में के के बाद कौन सी साउंड है, वोवल साउंड है, और यहाँ पर एल के बाद भी वोवल साउंड है। अब नेक्स्ट है अ हैन, तो हैन में ई एच के बाद में ई कैसी साउंड है? वोवल साउंड है। ए वेल, एक कुआ, तो यहाँ पर डब्लू के बाद में यानी कि बीच में यूज हुई है वोवल साउंड। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि कौन-कौन सी वोवल साउंड होती हैं। तो यदि वोवल साउंड से कोई वर्ड शुरू होता है तो उससे पहले हम एन का यूज़ करते हैं, अदरवाइज ए का यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट है read the story out out. जो स्टोरी अभी हमने जीत और बबली की out out पढ़ी है तो आपको उसे दोबारा पढ़ना है and fill in the blanks, और ब्लैंक्स में फिल करना है। तो write the names of the children in the story. तो स्टोरी में जो बच्चों का यूज हुआ है यानी कि जो बच्चे हैं उनका नाम यहाँ पर आपको लिखना है। तो कौन से हैं वो बच्चे? तो बच्चों का नाम है जीत और बबली। तो यहाँ लिखेंगे J E E T Jeet, B A B L I Babli. अब यहाँ पर नेक्स्ट है राइट्स द आइटम्स, उन आइटम्स का नाम लिखना है that the children used to make a ball, जिसका यूज बच्चों ने उस बॉल को बनाने में किया है। तो क्या-क्या चीज़ों का यूज़ किया था उन्होंने? फर्स्ट है रेज, आर ए जी एस, दूसरा paper, P A P E R, next W O O L wool and S T R I N G string. अब यहाँ पर नेक्स्ट है write the opposites of the following words. यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिनके आपको अपोजिट्स लिखने हैं। One has been done for you, एक आपको करके बताया गया है, जैसे कि अप का क्या होता है डाउन, तो इन का क्या होगा, इन यानी कि अंदर, इनका अपोजिट होगा out, O U T out. Open का होगा क्लोज, ओपन होता है खुला और क्लोज बंद। फैट मोटा, तो फैट का अपोजिट होता है thin, T H I N thin. Hot गर्म, हॉट का अपोजिट होता है C O L D cold. Small, small means होता है छोटा, इसका अपोजिट होता है बिग, स्मॉल छोटा, बिग बड़ा। तो इस तरीके से आप ये अपोजिट वर्ड्स करेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है join the sentences using and. And का यूज करके आपको सेंटेंस को यूज करना है। एंड का यूज करके आपको सेंटेंस को ज्वाइन यानी कि जोड़ना है। Write it in the given space, और इसे फिर दिए गई जगह में लिखना है। One has been done for you, एक आपको करके बताया गया है, जैसे कि Suresh went to school, Gopal went to school, यानी कि सुरेश स्कूल गया, गोपाल स्कूल गया। तो एंड का यूज करके किस तरीके से लिखना है, Suresh and Gopal went to school. अब यहाँ पर नेक्स्ट है I like to eat mangoes, I like to eat grapes. तो हम इसे इस तरीके से लिखेंगे, I like To eat mangoes and grapes, G R A P E S, grapes. अब यहाँ पर नेक्स्ट है the cat sat on the mat, cat mat पर बैठ गई। The dog sat on the mat, और डॉग भी मैट पर बैठ गया। तो हम इसे इस तरीके से लिखेंगे, the cat and dog sat on the mat. अब यहाँ पर नेक्स्ट है this ball has yellow dots on it, इस बॉल पर येलो कलर की डॉट्स हैं। This ball also has green dots on it, इस बॉल पर ग्रीन डॉट्स भी हैं। तो हम इसे इस तरीके से लिखेंगे, this ball has yellow and green dots on it. This ball has yellow and green dots on it. अब यहाँ पर नेक्स्ट है there are tables in my classroom, मेरी क्लासरूम में टेबल्स हैं। There are chairs in my classroom, मेरी क्लासरूम में चेयर्स भी हैं। तो इसे हम इस तरीके से लिखेंगे, there are tables and chairs in my classroom. तो आप इस तरीके से एंड का यूज़ करके सेंटेंसेस को ज्वाइन करके यहाँ पर लिखेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है let us do choose a partner, अपना कोई भी एक साथी चुनेंगे। इमेजिन और कल्पना करेंगे, you both are Babli and Jeet की आप दोनों जो हैं आप दोनों ही बबली और जीत हैं। इनेक्ट द स्टोरी, अब इस स्टोरी को इनेक्ट यानी कि अभिनय करेंगे, करके दिखाएंगे कैसे उन्होंने खेल खेला है, ऐसे ही आप दोनों इस स्टोरी को करके दिखाएंगे। किसके माध्यम से? अभिनय के द्वारा। You may use some words from the story for dialogues. Dialogue के लिए यानी कि बोलने के लिए इस स्टोरी से उन डायलॉग्स को आप ले सकते हैं, यानी कि कुछ का यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट है आस्क योर ग्रैंड पेरेंट्स और parents to tell you about a game. अब आप अपने दादा दादी से या फिर अपने माता पिता से कोई भी एक स्टोरी आपको, कोई भी एक गेम आपको बताने के लिए कहेंगे। That they had played in their childhood, जो कि उन्होंने अपने बचपन में खेला था। Find out about it in detail. अब उस गेम के बारे में आप पूरी डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे, यानी कि अच्छी तरीके से उसके बारे में जानकारी इकट्ठी करनी है। The next day speak about it in the class. और जो भी जानकारी आपने अपने माता पिता से या फिर अपने ग्रैंड पेरेंट्स से इकट्ठी की है उसके बारे में अपनी क्लास में अगले दिन बताएंगे।
तो जैसे कि यहाँ पर इस पिक्चर में कौन सा गेम है, ये पतंग उड़ा रहे हैं। तो पुराने समय में ये जो आपके दादाजी हैं, जैसे कि वो पुराने समय में पतंग उड़ाते थे। तो पतंग किस चीज़ से बनती है? कागज़ से, थ्रेड से, स्टिक से। इसे बनाने में किन किन चीज़ों का यूज़ करते हैं और पतंग को कब कब उड़ाया जाता था, कैसे उड़ाते थे, उड़ाने के लिए सब इकट्ठे होते थे, किस किस अवसर पर पतंग को उड़ाते थे। तो इन सभी चीज़ों को आपको डिटेल में इकट्ठा करना है और अपनी क्लास में बताना है। तो ऐसे ही यदि कोई अन्य गेम भी है तो उसके बारे में भी इसी तरीके से जानकारी इकट्ठा करेंगे और अगले दिन क्लास में अपने बताएंगे। तो ये था आपका चैप्टर। आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। आप दोबारा से पढ़ेंगे, समझेंगे और अपनी क्लास में बताएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.